देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया यानी E N G versus A U S के बीच होने वाले the Ashes series के पहले टेस्ट मैच के बारे में। और देखो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम दोनों टीमों के प्लेयरों का डिटेल में रिकॉर्ड देखेंगे और बेस्ट से बेस्ट ड्रीम इलेवन की टीम बनाने की कोशिश करेंगे, तो आप वीडियो को पूरा याद से देख लीजिएगा। देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा एब्स्टोन बर्मिंघम के ग्राउंड के ऊपर सोलह जून को दोपहर को तीन बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात, अभी तक अगर आपने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। देखो दोस्तों, Telegram ज्वाइन करना बहुत जरूरी है क्योंकि टॉस होने के बाद कोई भी अपडेट आएगी ना वो आपको Telegram पे मिल जाएगी। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और एक रिक्वेस्ट है कि लाइक वाला बटन याद से दबा दीजिएगा, वो तो बिल्कुल ही फ्री है। देखो दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बर्मिंघम के ग्राउंड की पिच रिपोर्ट क्या रह सकती है। देखो दोस्तों, अगर हम बात करें ना तो इस ग्राउंड के ऊपर अब तक छप्पन टेस्ट मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने उन्नीस और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने इक्कीस मैच जीते हैं और इन छप्पन मैचों के अंदर सोलह मैच ड्रॉ हुए। वहीं देखो दोस्तों, अगर हम बात करें तो अगर इन छप्पन मैचों के हम एवरेज स्कोर की बात करें ना तो इन छप्पन मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर तीन सौ छह रन देखने को मिला है, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर तीन सौ सोलह रन देखने को मिला है, थर्ड इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ तैंतालीस रन देखने को मिला है और फोर्थ इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ साठ रन देखने को मिला है। और देखो दोस्तों, ये टेस्ट मैच का एवरेज स्कोर है क्योंकि यहाँ पे टाइम के साथ पिच स्लो होती जाती है, बैट्समैन को बैटिंग करने में दिक्कत होती रहती है, इसीलिए टेस्ट मैच के अंदर आपको एवरेज स्कोर डिक्लाइन देखने को मिलता है। वहीं देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर जो लास्ट टेस्ट मैच खेला गया था ना, वो खेला गया था दो हज़ार बाईस के अंदर इंडिया और इंग्लैंड के बीच, और वो मैच यहाँ पे इंग्लैंड की टीम सात विकेट से जीत गई थी। अगर देखो दोस्तों, दोनों तीनों चारों इनिंग को मिला के बात करें ना तो उस मैच के अंदर तीस विकेट फास्ट बॉलर को और मात्र दो विकेट स्पिनर को मिले थे। और देखो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ये वाला मैच इंग्लैंड की टीम खेलने वाली है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, तो अगर उस मैच में हम इंग्लैंड की तरफ से टॉप परफॉर्मर की बात करें ना तो उस मैच में जॉनी बेरिस्टो ने पहली इनिंग में एक सौ छह और दूसरी इनिंग में एक सौ चौदह रन बनाए थे। आपको विकेट कीपर सेक्शन में दिखेगा जॉनी बेरिस्टो, सिलेक्शन मात्र चालीस परसेंट देखने को मिलने वाला है। उसके बाद जो रूट ने पहली इनिंग में इकतीस रन बनाए, एक विकेट लिया।
दूसरी इनिंग में एक सौ बयालीस रन बनाए। उसके बाद जेम्स एंडरसन जो कि इनके मेन बॉलर है इंग्लैंड के, उन्होंने उस मैच में पहली इनिंग में पांच विकेट और दूसरी इनिंग में एक विकेट लिया। स्टुअर्ट ब्रॉड की बात करें तो पहली इनिंग में एक विकेट, दूसरी इनिंग में दो विकेट। और बेन स्टोक्स जो कि इंग्लैंड की टेस्ट टीम के कप्तान है करंट की डेट में, उन्होंने पहली इनिंग में एक विकेट पच्चीस रन बनाए और दूसरी इनिंग में चार विकेट लिए। और देखो दोस्तों ये जो प्लेयर थे ना चार पांच, ये थे टॉप परफॉर्मर उस मैच में इंग्लैंड की तरफ से, और ये मैच इसी ग्राउंड बर्मिंघम पे खेला गया था। अब देखो दोस्तों एक और रिकॉर्ड दिखा देता हूं मैं आपको। देखो दोस्तों दो हज़ार उन्नीस के अंदर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक टेस्ट मैच खेला गया था इस ग्राउंड के ऊपर। जो last head to head test match की बात करें ना, इस वेन्यू के ऊपर की बात कर रहा हूं मैं, वैसे नहीं कर रहा, इस वेन्यू के ऊपर। तो उस मैच के अंदर क्या हुआ, वो मैच यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की टीम दो सौ इक्यावन रनों से जीत गई थी। और उस मैच में अगर हम ऑस्ट्रेलिया की तरफ से टॉप परफॉर्मर की बात करें ना, तो स्टीव स्मिथ ने पहली इनिंग में एक सौ चौवालीस और दूसरी इनिंग में एक सौ बयालीस रन बनाए। पैट कमिंस ने पहली इनिंग में तीन विकेट और दूसरी इनिंग में चार विकेट लिए और नाथन लायन ने पहली इनिंग में दो विकेट और दूसरी इनिंग में छह विकेट लिए। वहीं देखो दोस्तों उस मैच में इंग्लैंड की तरफ से बात करें ना, तो स्टुअर्ट ब्रॉड ने पहली इनिंग में पांच विकेट, दूसरी इनिंग में एक विकेट। बेन स्टोक्स की बात करें, पहली इनिंग में एक विकेट पचास रन, दूसरी इनिंग में तीन विकेट लिए। जो रूट ने एक इनिंग के अंदर सत्तावन रन बनाए थे। उसके बाद मोइन अली की बात करें तो टोटल तीन विकेट लिए थे। तो ये कुछ उस मैच का रिजल्ट देखने को मिला था। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे ना, तो यहाँ पे स्पिनर को भी विकेट मिले थे, बैट्समैन ने भी रन बनाए थे और फास्ट बॉलर ने भी विकेट निकाले थे। तो ओवरऑल आप एक बैलेंस विकेट मान के चल सकते हो। हालांकि जो स्पिनर है ना, वो तीसरी और चौथी इनिंग में ज्यादा विकेट निकाल सकते हैं। स्टार्टिंग में पहली इनिंग में स्पिनर को शायद थोड़ी कम मदद मिले, तो ये चीज आप देख लीजिएगा। बाकी देखो दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर बात करें ना, तो स्टीव स्मिथ का रिकॉर्ड काफी अच्छा बैटिंग के मामले में आप देख सकते हो। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो रूट और जॉनी बेयरस्टो का रिकॉर्ड भी बैटिंग के मामले में काफी अच्छा है। बाकी पिच के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। स्टार्टिंग में पेसर को थोड़ी मदद मिल सकती है, बैट्समैन अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद धीरे धीरे जब थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ डे आएगा, उस केस के अंदर स्पिनर का भी रोल देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इंग्लैंड की क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है इस मैच के अंदर। देखो दोस्तों इंग्लैंड की तरफ से जैक क्रॉली और बेन डगेट ओपनिंग करने आएंगे और तीन नंबर पे ओली पोप बैटिंग करने आएंगे। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Joe Root, Harry Brooks, Ben Stokes, Jonny Bairstow और मोइन अली तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो Ollie Robinson, James Anderson, Stuart Broad, तीन बॉलर ये, चौथा बॉलर बेन स्टोक्स खुद, पांचवा बॉलर मोइन अली के तौर पे आपको देखने को मिलेगा और एक आधे ओवर की बॉलिंग या कुछ ओवर की बॉलिंग यहाँ पे जो रूट कर सकते हैं। कभी कभार हैरी ब्रुक्स भी बॉलिंग करने आ जाते हैं।
अब देखो दोस्तों इनकी तरफ से अगर हम बात करें ना तो जो रूट का रिकॉर्ड इस ग्राउंड के ऊपर काफी अच्छा है, इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकता है। उसके बाद बेन स्टोक्स का रिकॉर्ड ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद स्टुअर्ट ब्रॉड और जेम्स एंडरसन का रिकॉर्ड भी ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। बाकी देखो दोस्तों हाई चांस है यही प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिलेगी इंग्लैंड की तरफ से। अब इनकी बेंच स्ट्रेंथ के बारे में बात कर लेते हैं। जो प्लेयर बेंच पे बैठेंगे उनमें डैन लॉरेंस है, मैथ्यू पॉट्स है, जोश टंग है, क्रिस वोक्स है और मार्क वुड है। अगर मार्क वुड खेलते तो मैं इसको हंड्रेड परसेंट टीम में लेने वाला था, लेकिन इस मैच में हाई चांस है ओली रॉबिन्सन खेलेंगे। ये इनकी प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। Jack Crawley right handed batsman है, इकतीस मैच अपने कैरियर में खेले हैं, पंद्रह सौ नब्बे रन, सत्ताईस पॉइंट नवासी की एवरेज से। बेन डगेट की बात करें, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, अपने कैरियर में दस मैचों में आठ सौ रन है, सैंतालीस पॉइंट जीरो छह की एवरेज से। ओली पोप, ये प्लेयर थोड़ा इंप्रेसिव भी रह सकता है। देखो दोस्तों यंगस्टर प्लेयर है, तैंतीस मैचों के अंदर अठारह सौ सड़सठ रन है अभी तक, लेकिन इंपॉर्टेंट रह सकता है, सिलेक्शन थोड़ा सा कम रहेगा। उसके बाद जो रूट की बात करें, आउटस्टैंडिंग बैट्समैन है, रिकॉर्ड बताने की भी जरूरत नहीं है। बानवे टेस्ट मैचों के अंदर सात हजार नौ सौ अड़तीस रन है, उनचास पॉइंट इकसठ की एवरेज से, और बॉलिंग भी करेगा। उसके बाद हैरी ब्रुक्स की बात करें, देखो दोस्तों हैरी ब्रुक्स ने वैसे तो छह मैचों के अंदर आठ सौ छह रन बनाए नवासी पॉइंट छप्पन की एवरेज से, लेकिन हैरी ब्रुक्स ना वो रुक के थोड़ा कम खेलता है तो थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन रह सकता है। बेन स्टोक्स जो कि इनकी कप्तान है, बैटिंग भी करेंगे बॉलिंग भी करेंगे, अपने करियर में सत्तर मैचों के अंदर चार हजार पांच सौ इक्यानवे रन और एक सौ इकतालीस विकेट है। जॉनी बेरिस्टो की बात करें, राइट हैंडेड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी करनी चाहिए इनको। अड़सठ मैचों के अंदर पैंतालीस सौ सत्तर रन, चालीस पॉइंट चौवालीस की एवरेज से। मोइन अली की वापसी हुई है टेस्ट के अंदर काफी लंबे समय के बाद। इस प्लेयर की बात करें तो पैंतालीस मैचों के अंदर दो हजार इक्यासी तो रन है, लेकिन एक सौ चौवालीस विकेट है पैंतालीस मैचों के अंदर। और देखो दोस्तों अगर यही प्लेइंग इलेवन रहती है ना तो ऐसे में मोइन अली इनकी टीम में फिफ्थ फुल बॉलर का ऑप्शन प्ले करेंगे और मोइन अली अच्छी खासी बॉलिंग भी करने वाले हैं। उसके बाद स्टुअर्ट ब्रॉड की बात करें, बहत्तर मैचों में दो सौ इकसठ विकेट है। जेम्स एंडरसन की बात करें, छियासठ मैचों में दो सौ सत्तावन विकेट है। और ओली रॉबिन्सन की बात करें तो चौदह मैचों में छप्पन विकेट है। ये इनके प्लेयरों का ओवरऑल रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है, जिसमें से अगर हम बात करें ना यहाँ पे तो देखो दोस्तों यहाँ पे ना जो रूट का रिकॉर्ड ठीक है, उसके बाद बेन स्टोक्स का रिकॉर्ड ठीक देखने को मिल रहा है, स्टुअर्ट ब्रॉड और जेम्स एंडरसन का रिकॉर्ड ठीक देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर आप ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से थोड़ा रिस्क लेने की सोचो ना तो मोइन अली एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है, सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो जॉनी बेरिस्टो भी एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है, सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। और अगर आप एक्स्ट्रा ज्यादा रिस्क लेने के मूड में हो तो उस केस के अंदर यहाँ पे आपके लिए बेन डगेट और ओली पोप में से कोई एक इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है।
अब देखो दोस्तों, इनके बाद ये इनकी बेंच स्ट्रेंथ है, इनमें से शायद किसी को मौका नहीं मिलेगा, लेकिन अगर मार्क वुड खेलते तो हम टीम में ले सकते थे। हालांकि क्रिस वोक्स का रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है, इकतालीस मैचों में सोलह सौ रन है, एक सौ अट्ठाईस विकेट है, लेकिन शायद इनमें से किसी को मौका नहीं मिलेगा। बाकी मौका मिलेगा क्रिस वोक्स जैसे प्लेयर को तो हमें टीम में रखना पड़ेगा। अब देखो दोस्तों, हम थोड़ा रिकॉर्ड और देख लेते हैं। इंग्लैंड के वो प्लेयर जिनका रिकॉर्ड इस ग्राउंड के ऊपर भी काफी अच्छा है और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी काफी अच्छा, उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला नाम जो रूट, छह मैचों में पांच सौ अड़सठ रन, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पंद्रह मैचों में एक हजार पच्चीस रन और ग्यारह विकेट। बेन स्टोक्स की बात करें, इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में सोलह विकेट, एक सौ अठारह रन, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दस मैचों में छह सौ सत्तर रन और बारह विकेट। मोइन अली, ये प्लेयर डिफरेंशियल है, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों के अंदर एक सौ तिरपन तो रन है अड़तीस पॉइंट पच्चीस के एवरेज से और आठ विकेट है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ छह मैचों में मात्र एक सौ तिरासी रन और आठ विकेट। जेम्स एंडरसन की बात करें, छह मैचों में बाईस विकेट इस ग्राउंड के ऊपर और नौ मैचों में छब्बीस विकेट ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। स्टुअर्ट ब्रॉड की बात करें, छह मैचों में अट्ठाईस विकेट इस ग्राउंड के ऊपर और तेरह मैचों में उनचास विकेट ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। उसके बाद अगर हम जॉनी बेरिस्टो की बात करें तो पांच मैचों में चार सौ पचपन रन है इस ग्राउंड के ऊपर और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बारह मैचों में सात सौ चौदह रन है। तो ये प्लेयरों का कुछ रिकॉर्ड देखने को मिला हमें इंग्लैंड की तरफ से। अब देखो दोस्तों, हम बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है इस मैच के अंदर। देखो दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेविड वार्नर और Usman Khawaja high chance opener, उसके बाद मार्नस लबुशेन तीन नंबर पे, ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Steve Smith, Travis Head, Cameron Green, Alex Carey तक बैटिंग कर लेते हैं, थोड़ी बहुत बैटिंग मिचेल स्टार्क भी कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो Mitchell Starc, Pat Cummins, Nathan Lyon, Scott Boland, चार बॉलर ये, पांचों बॉलर इनके पास है कैमरून ग्रीन। इन पांच बॉलिंग ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगर जरूरत हुई तो स्टीव स्मिथ भी थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं और मार्नस लबुशेन भी थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं। देखो दोस्तों, यही प्लेइंग इलेवन थी ऑस्ट्रेलिया की जब ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को हराया था डब्ल्यू टी सी के फाइनल के अंदर, तो हाई चांस है इसी प्लेइंग इलेवन के साथ जाना चाहिए। हालांकि देखो दोस्तों, जोश हेजलवुड फिट हो गए हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से और स्क्वाड में भी शामिल हो गए हैं, लेकिन शायद इस मैच में ना खेले पहले मैच में, लेकिन अगर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की टीम चेंज भी कर सकती है, हो सकता है डेविड वार्नर उस्मान ख्वाजा में से किसी एक को बाहर बिठा के मार्कस हैरिस को मौका दे दे जो कि ओपनिंग करने आ सकते हैं, या मैट रेनशो को मौका दे दे, या मिचेल मार्श को मौका दे दे, क्योंकि देखो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम हो सकता है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीतने के बाद थोड़ी रिलैक्स करे तो इस प्लेइंग इलेवन में थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकती है। अब देखो दोस्तों, आप इन सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख सकते हो, मैं आपको एक एक प्लेयर का रिकॉर्ड बताऊंगा तो बोरियत होगी, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्पेशल प्लेयर है मार्नस लबुशेन, रिकॉर्ड की बात करें इकतालीस टेस्ट मैचों में चौंतीस सौ सत्तर रन, पचपन पॉइंट जीरो की एवरेज से। दूसरा नाम स्टीव स्मिथ, उनसठ मैचों में चौवन सौ बीस रन, तिरसठ पॉइंट दो की एवरेज से। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पैट कमिंग्स का रिकॉर्ड अच्छा है, सैंतालीस मैचों में दो सौ सोलह विकेट। नाथन लियोन का रिकॉर्ड कमाल का है, बहत्तर मैचों में तीन सौ पच्चीस विकेट। स्कॉट बोलैंड की बात करें तो बारह मैचों में तैंतालीस विकेट। इन पांच प्लेयरों का रिकॉर्ड थोड़ा अच्छा देखने को मिल रहा है। बाकी देखो दोस्तों ट्रेविस हेड एक ऐसा प्लेयर है, हिटर है, आते ही मारने की कोशिश करेगा और अगर मारने लग गया ना तो ये हंड्रेड की स्ट्राइक रेट से रन बनाता है टेस्ट के अंदर भी। कैमरून ग्रीन की बात करें, देखो दोस्तों रिकॉर्ड तो थोड़ा एवरेज ही है, उन्नीस मैचों में आठ सौ अड़सठ रन और छब्बीस विकेट, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा इसलिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। बाकी यहाँ पे आप डेविड वॉर्नर, उस्मान ख्वाजा, इन प्लेयरों का रिकॉर्ड देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको देखने में आसानी होगी। अब देखो दोस्तों अगर हम बात करें कुछ इनके बेंच वाले प्लेयर, जैसे मार्कस हैरिस की अगर हम बात करें तो अपने करियर में इक्कीस मैचों में एक हजार छियालीस रन है। जोश हेजलवुड अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट है, सैंतालीस मैचों में एक सौ तिहत्तर विकेट है, टीम में मस्ट लेना पड़ेगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो मिचेल मार्श बाईस मैचों में आठ सौ इक्यासी रन और छब्बीस wicket, right handed batsman, right arm fast medium bowling कर लेते हैं। लेकिन देखो दोस्तों इनमें सबसे अच्छा रिकॉर्ड की बात करें ना तो मैट रेनशो का रिकॉर्ड काफी अच्छा है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, बीस मैचों में बारह सौ बहत्तर रन है, पैंतालीस पॉइंट तिरालीस की एवरेज से अपने कैरियर में। अब देखो दोस्तों अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया के वो कौन से टॉप प्लेयर है जिनका रिकॉर्ड इंग्लैंड के खिलाफ भी अच्छा है और इस ग्राउंड के ऊपर भी अच्छा है। अगर हम बात करें तो स्टीव स्मिथ ने इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में दो सौ छियासी रन बनाए थे, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही रिकॉर्ड बताया था दो हज़ार उन्नीस का जो मैच था। उसके बाद अगर हम बात करें इंग्लैंड के खिलाफ तो चौदह मैचों में सत्रह सौ पांच रन है, पिचासी पॉइंट पच्चीस की एवरेज से, काफी कमाल की एवरेज कैरी करते हैं। मार्नस लबुशेन की बात करें तो नौ मैचों में छह सौ अठासी रन है इंग्लैंड के खिलाफ, पैंतालीस पॉइंट सतासी की एवरेज से। उसके बाद कैमरून ग्रीन की बात करें तो पांच मैचों में दो सौ अट्ठाईस रन और तेरह विकेट है। नाथन लियोन की बात करें पंद्रह मैचों में अट्ठावन विकेट है इंग्लैंड के खिलाफ, टेस्ट मैचेस की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे ऑब्वियसली। पैट कमिंग्स की बात करें इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में सात विकेट है। वहीं देखो दोस्तों अगर हम इंग्लैंड के खिलाफ बात करें तो चौदह मैचों में पिछहत्तर विकेट है। स्कॉट बोलैंड इंग्लैंड के खिलाफ तीन मैचों में अठारह विकेट, छह का एवरेज है पर मैच विकेट का, यानी अगर आप मान के चलो तो एक विकेट के बीस पॉइंट मिलते हैं तो एक सौ बीस पॉइंट का काम कर सकता है प्लेयर अगर ढंग से चलता है तो। उसके बाद मिचेल स्टार्क दस मैचों में पैंतालीस विकेट इंग्लैंड के खिलाफ। तो ये कुछ टॉप प्लेयरों का आपको रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है ऑस्ट्रेलिया के इंग्लैंड के खिलाफ। देखो दोस्तों हमने सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड और प्लेइंग इलेवन देख लिया है, अब हम टीम बनाएंगे। देखो भाई हमने सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लिया, अब थोड़ा टीम की ओर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन की तरफ से। विकेट कीपर हमारे पास एक तो है जॉनी बेरिस्टो और एक है एलेक्स कैरी। देखो दोस्तों एलेक्स कैरी ने इंडिया के खिलाफ जो सीरीज थी उसके अंदर काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, इस वजह से इसका सिलेक्शन वो बासठ परसेंट है और जॉनी बेरिस्टो का सिलेक्शन पैंतालीस परसेंट है। लेकिन अगर आप सेफ के पर्सपेक्टिव से जाओगे ना तो एलेक्स कैरी थोड़ा सेफ है, लेकिन अभी के लिए मैं जॉनी बेरिस्टो के साथ जा रहा हूं क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर भी रिकॉर्ड अच्छा और रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है। उसके बाद अगर हम बैटिंग की बात करें तो बैटिंग हमारे पास स्टार्टिंग के जो दो नाम है वो है स्टीव स्मिथ और जो रूट। मैं अभी के लिए दोनों को ही ले रहा हूं।
उसके बाद मानस लबुशेन है, कमाल के प्लेयर है, हालांकि इंडिया के खिलाफ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। उसके बाद ट्रेविस हेड है। ट्रेविस हेड ने इंडिया के खिलाफ कमाल का परफॉर्मेंस दिया था, आपको पता है पहली इनिंग के अंदर, और कैप्टन बन के निकले थे। इस प्लेयर का सिलेक्शन सतहत्तर परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद David Warner, Usman Khawaja, Ollie Pope. देखो दोस्तों वार्नर का रिकॉर्ड थोड़ा खराब है, लेकिन उस्मान ख्वाजा और ओली पोप भी अच्छे प्लेयर है। और एक बात बताता हूं, आप अगर ग्रैंड लीग के अंदर रोटेट करना चाहो ना तो आप उस्मान ख्वाजा और ओली पोप में से किसी को रोटेट भी कर सकते हो। हालांकि उसके बाद हैरी ब्रुक्स और जैक क्रॉली भी है, लेकिन मैं अभी के लिए इन पे इतना ध्यान नहीं दे रहा क्योंकि मैं सेफ टीम बना रहा हूं। अभी के लिए मैं बैटिंग में से मात्र दो ही प्लेयरों को ले रहा हूं, एक है स्टीव स्मिथ और दूसरा है जो रूट। उसके बाद अगर हम ऑलराउंडर की तरफ से बात करें, देखो दोस्तों ऑलराउंडर में सबसे पहला नाम है बेन स्टोक्स, जो कि इंग्लैंड के कप्तान है। बैटिंग और बॉलिंग दोनों करनी चाहिए इनको, इस वजह से मैं इनको ले रहा हूं। दूसरा नाम है कैमरून ग्रीन। देखो दोस्तों कैमरून ग्रीन ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस दिया था, ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस तो नहीं बोल सकते, लेकिन फिर भी मैं इस प्लेयर को चूज कर रहा हूं क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, यानी दोनों इनिंग के अंदर दो बार तो ये बैटिंग करेगा और दो बार ये बॉलिंग भी करेगा। हो सकता है बीस बीस तीस तीस ओवर की बॉलिंग करे तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद तीसरा नाम मोइन अली है। बाकी देखो दोस्तों मोइन अली अच्छा प्लेयर रह सकता है ग्रैंड लीग का, लेकिन एक इश्यू आएगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद हम बॉलिंग सेक्शन में चल लेते हैं। देखो दोस्तों बॉलिंग हमारे पास सबसे पहला नाम है जेम्स एंडरसन, इंग्लैंड का one of the best bowler है, मैंने अपनी टीम में ले लिया। पैट कमिंग्स को ले लिया, स्टुअर्ट ब्रॉड को ले लिया, नाथन लियोन को ले लिया और स्कॉट बोलैंड को ले लिया। हालांकि देखो दोस्तों यहाँ पे मिचेल स्टार्क भी एक अच्छा ऑप्शन है और ओली रॉबिन्सन भी एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आप यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क लो, मान मान लेते हैं आप एंडरसन पे रिस्क लो या ब्रॉड पे रिस्क लो, तो आप ओली रॉबिन्सन को मौका दे सकते हो, तो या फिर आप मिचेल स्टार्क को मौका दे सकते हो। अब देखो दोस्तों अगर हम टीम प्रीव्यू करें तो कुछ ऐसी टीम दिखती है। विकेट कीपर में जॉनी बेरिस्टो है, बैटिंग में स्टीव स्मिथ और जो रूट है, ऑलराउंडर में बेन स्टोक्स और कैमरून ग्रीन है, और बॉलिंग की बात करें तो James Anderson, Pat Cummins, Stuart Broad, Scott Boland और नाथन लियोन है। हालांकि देखो दोस्तों यहाँ पे दस प्लेयर की टीम, अब ग्यारहवां प्लेयर क्या होगा, ग्यारहवां प्लेयर यहाँ पे मार्नस लबुशेन थोड़ा सेफ ऑप्शन है क्योंकि ये रुक के बैटिंग करता है। भेड़ चाल जाना हो तो ट्रेविस हेड के साथ जा सकते हो, और रिस्क लेना हो उस केस के अंदर या तो ओली पोप को मौका दो या मोइन अली को मौका दे सकते हो, ये चेंज हो सकते हैं। हालांकि अगर आपको दो प्लेयर लेने हो ना यहाँ से, तो यहाँ पे आप स्कॉट बोलैंड की जगह ये भी कर सकते हो, स्कॉट बोलैंड को निकाल के मार्नस लबुशेन ट्रेविस हेड दोनों को ले सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए स्कॉट बोलैंड के साथ ही जा रहा हूं और मैं यहाँ पे ग्यारहवां प्लेयर मार्नस लबुशेन को चूज कर रहा हूं। अभी के लिए बिल्कुल एक सेफ टीम बना रहा हूं। और अब देखो दोस्तों इस टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टन मेरा स्टीव स्मिथ और वाइस कैप्टन जो रूट। अगर आप चाहो तो कैप्टन जो रूट और वाइस कैप्टन स्टीव स्मिथ को भी बना सकते हो। हालांकि अगर आप चाहो तो लबुशेन की जगह मोइन अली ले सकते हो, ओली पोप ले सकते हो, ट्रेविस हेड ले सकते हो, वो आपकी पर्सनल चॉइस रहेगी। तो देखो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले पहले टेस्ट मैच की dream eleven team prediction, pitch report और प्लेइंग इलेवन। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।